नमस्कार दोस्तों C S C V L help में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में बात करने वाला हूँ, मैं बताने वाला हूँ आपको कि अगर आप ऑनलाइन रेलवे का टिकट काटे हुए हैं, यानी IRCTC के वेबसाइट से आपने टिकट निकाला हुआ है और आप अपना बोर्डिंग स्टेशन या बोर्डिंग पॉइंट चेंज करना चाहते हैं, मतलब आप कहीं जहाँ से train ticket बुक कराया वहाँ नहीं, कहीं और से ट्रेन पर चढ़ना चाहते हैं या ट्रेन पकड़ना चाहते हैं, तो ये आप कैसे करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले मैं बता दूं, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इस रेड बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस बेल के आइकन को भी दबा दे ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊँ उनका नोटिफिकेशन जाता रहे सीधे आप तक। बोर्डिंग स्टेशन चेंज करने के लिए सबसे पहले तो आपको IRCTC के पोर्टल पर लॉगिन कर लेना है, जिस पोर्टल से आपने टिकट निकाला है, ठीक है। और उसके बाद चले जाना है आपको माई अकाउंट में, फिर माई ट्रांजेक्शन और उसके बाद बुक टिकट हिस्ट्री पे। तो ये बेसिकली यूज़र पोर्टल है। अगर आप एजेंट पोर्टल पे जाएंगे तो आपको अपीयरेंस थोड़ा सा अलग मिलेगा, व्यू थोड़ा सा अलग मिलेगा। तो ये एजेंट पोर्टल है। अब मैं लेके चलता हूँ आपको सीधे, सॉरी ये यूज़र पोर्टल है और लेके चलता हूँ मैं आपको सीधे एजेंट पोर्टल पे। तो दोस्तों मैंने लॉगिन कर रखा है अपने एजेंट पोर्टल पे। यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है कि टिकट को सर्च कर लेना है। आप पी एन आर नंबर देके भी सर्च कर सकते हैं, आप जर्नी डेट देके भी सर्च कर सकते हैं और आप स्टेशन का नाम देके भी सर्च कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने डेट दे के सर्च कर लिया और फिर जितने भी सारे टिकट आ रही है उनमें से उस पर्टिकुलर टिकट को आपको या पर्टिकुलर जर्नी को आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। और फिर करना है आपको चेंज बोर्डिंग पॉइंट पे क्लिक। दो नंबर का ऑप्शन है ये चेंज बोर्डिंग पॉइंट, ठीक है। अब ये टिकट की डिटेल्स यहाँ पे ओपन हो गई और नीचे सेलेक्ट बोर्डिंग स्टेशन डेस्टिनेशन बता रहा है, ठीक है। उसके बगल में शेड्यूल भी है, तो हम चेक कर लेते हैं। यहाँ पे दिखा रहा है कौन कौन से स्टेशन पे ट्रेन की क्या क्या टाइमिंग है, ठीक है। और फिर हमें यहाँ पे सेलेक्ट बॉक्स में जाके फिर दूसरा कोई स्टेशन चूज़ कर लेना है जहाँ पे आप बोर्डिंग करना चाहते हैं या जहाँ पे आप ट्रेन पकड़ना चाहते हैं। ये कंफर्मेशन आ गया कि इस जगह से नहीं, आप इस जगह से ट्रेन को पकड़ना चाहते हैं, ठीक है। चलिए ओके। अब ये जो है कंफर्मेशन का पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है और यहाँ पे दिखाई दे रहा है न्यू बोर्डिंग डेट। अगर ग्यारह पचास ग्यारह चालीस में ट्रेन है दूसरे, तो यहाँ पे बोर्डिंग डेट भी आपका चेंज हो जाता है। अदरवाइज डेट तो सेम रहता है, बस लोकेशन थोड़ी सी चेंज हो जाती है, ठीक है। तो ये मेरा पुराना ही लोकेशन दिखा रहा है अभी, तो इसे हम क्लोज करते हैं और फिर चलते हैं हम टिकट पे, ठीक है। फिर से हम टिकट को सॉरी जर्नी को सेलेक्ट कर लिया और फिर चले गए प्रिंट ई टिकट, ठीक है। यहाँ पे देखिए मेरा बोर्डिंग स्टेशन जो है चेंज हो गया है और डेस्टिनेशन तो सेम है खैर, ठीक है। तो इस प्रकार से आप किसी भी जर्नी का, किसी भी ट्रेन के टिकट का जो IRCTC के वेबसाइट से काटा हुआ है, भले ही एजेंट पोर्टल से काटा हो या आपका यूज़र पोर्टल से, आप उसका बोर्डिंग पॉइंट या बोर्डिंग स्टेशन चेंज कर सकते हैं। दोस्तों ये रहा मेरा एक छोटा सा वीडियो IRCTC के बोर्डिंग पॉइंट के चेंजिंग के ऊपर। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा, पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए have a nice day. जय हिंद, जय भारत।